Hello guys, welcome back to the YouTube channel Android Agency. और आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं top five upcoming best smartphone under 20,000 में। तो ये सभी स्मार्टफोन 20,000 के अंदर आपको देखने को मिलने वाला है और इन सभी स्मार्टफोन में आपको 5G connectivity का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आप एक 5G smartphone लेने की सोच रहे हो अंदर 20,000 में तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो पहला स्मार्टफोन सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी F62 है। बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.65 इंच का full HD plus super AMOLED वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा। फोन के टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर में आपको पंच होल नॉच दिया गया है, जहां पे फ्रंट फेसिंग कैमरा का सेटअप होगा और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको इन डिस्प्ले में ही देखने को मिल जाएगा। कैमरा की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मिलेगा। जो मेन कैमरा वो आपको 64 मेगापिक्सल का होगा, साथ ही 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 5 megapixel का माइक्रो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर लेंस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट की तरफ से इस स्मार्टफोन में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। हार्डवेयर की बात करें तो सैमसंग गैलेक्सी F62 में आपको सैमसंग का एक्सिनोस 9825 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि 7 नैनोमीटर पे बेस है और यहाँ पे आपको 5G connectivity का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे आपको ऑक्टा कोर 2.7 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर देखने को मिलेगा और जो जीपीयू वो आपको माली G seventy six M P twelve का देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉइड 11 जो है आउट ऑफ the box देखने को मिलेगा विद सैमसंग वन UI के साथ। रैम एंड रोम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपको सिंगल रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा जो कि है सिक्स जी बी रैम। साथ ही यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एट जी वाला इंटरनल देखने को मिल जाएगा। बैटरी की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही यहाँ पे आपको 25 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में तो six G B RAM and one twenty eight G वाला जो इंटरनल स्टोरेज होगा इसका प्राइस आपको nineteen thousand nine hundred ninety nine पड़ेगा। एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात करें तो सैमसंग गैलेक्सी F62 जो है ये 17 फरवरी को लॉन्च होने वाला है दोस्तों। दूसरा स्मार्टफोन Realme की तरफ से गाइज, और यहाँ पे Realme अपना Realme 8 Pro जल्द ही लॉन्च करने वाला है। ये स्मार्टफोन BIS certification भी रिसीव कर चुका है, जिससे ये कंफर्म होता है कि Realme 8 Pro जो है ये आपको जल्दी देखने को मिलने वाला है। बात करते हैं Realme 8 Pro के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.4 इंच का full HD plus super AMOLED वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा और फोन के टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर में आपको पंच होल नॉच देखने को मिलेगा, जहां पे फ्रंट फेसिंग कैमरा का सेटअप होगा। Realme 8 Pro में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको इन डिस्प्ले में ही देखने को मिल जाएगा। कैमरा की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मिलेगा। जो मेन कैमरा वो आपको 64 मेगापिक्सल का होगा, साथ ही 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 2 megapixel का माइक्रो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का आपको पोर्ट्रेट लेंस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट कैमरा की बात करें तो Realme 8 Pro में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के हार्डवेयर के बारे में तो Realme 8 Pro में आपको स्नैपड्रैगन का 750G वाला चिपसेट देखने को मिलेगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको ऑक्टा कोर 2.2 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा और जो जीपीयू वो आपको एडेनो का 619 का देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉइड 11 जो आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा विथ रियलमी यूआई के साथ। रैम एंड रोम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपको six G B RAM and one twenty eight G वाला इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा और इस स्मार्टफोन में आप मेमोरी कार्ड लगा करके अपने इंटरनल स्टोरेज को एक्सपैंड भी कर पाओगे two hundred fifty six G B तक। बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी के बारे में तो इस स्मार्टफोन में आपको four thousand five hundred M H का बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही यहाँ पे आपको 65 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि इससे पहले आपको Realme 7 Pro में भी देखने को मिला था। बात करें Realme 8 Pro के प्राइस के बारे में दोस्तों तो six G B RAM and one twenty eight G वाला जो इंटरनल स्टोरेज होगा इसका प्राइस आपको nineteen thousand nine hundred ninety nine पड़ेगा। एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात करें तो Realme 8 Pro जो है ये तेईस जनवरी को लॉन्च हो सकते हैं। तीसरा smartphone OnePlus Nord Lite है दोस्तों, जो कि OnePlus Nord का लाइटर वर्जन होगा दोस्तों। बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो OnePlus Nord Lite में आपको 6.55 इंच का full HD plus super AMOLED वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा और फोन के टॉप मिडिल में आपको पंच होल नॉच देखने को मिलेगा, जहां पर फ्रंट फेसिंग कैमरा का सेटअप होगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको इन डिस्प्ले में ही देखने को मिल जाएगा। कैमरा की बात करें तो OnePlus Nord Lite में आपको ट्रिपल रेयर कैमरा देखने को मिलेगा। जो मेन कैमरा है वो आपको 48 मेगापिक्सल का होगा, साथ ही 16 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and 2 megapixel का आपको माइक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट की तरफ से OnePlus Nord Lite में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। हार्डवेयर की बात करें तो OnePlus Nord Lite में आपको स्नैपड्रैगन का 690 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा विथ ऑक्टा कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ के प्रोसेसर के साथ। जो जीपीयू आपको एडेनो का 619 का देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉइड 10 जो आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा विथ ऑक्सीजन ओएस के साथ। रैम एंड रोम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपको दो डिफरेंट रैम वेरिएंट देखने को मिल जाएगा, six G B RAM and eight G B RAM variant. साथ ही यहाँ पे आपको sixty four G B and one twenty eight G वाला इंटरनल देखने को मिल जाएगा। बैटरी की बात करें तो OnePlus Nord Lite में आपको four thousand three hundred M H का बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही यहाँ पे आपको 30 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में तो six G B RAM and sixty four G वाला जो स्टार्टिंग वेरिएंट है इसका प्राइस आपको eighteen thousand nine hundred ninety nine पड़ेगा। अब बात करते हैं OnePlus Nord Lite के एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट के बारे में तो OnePlus Nord Lite जो है ये 4 मार्च तक लॉन्च हो सकता है। चौथा अपकमिंग स्मार्टफोन Redmi की तरफ से redmi note 10 pro है दोस्तों। बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.67 इंच का full H D plus I P S L C D वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा और फोन के टॉप मिडिल में आपको पंच होल नॉच देखने को मिलेगा, जहां पे फ्रंट फेसिंग कैमरा का सेटअप होगा और साथ ही यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको साइड माउंट में देखने को मिल जाएगा। कैमरा की बात करें तो redmi note 10 pro में आपको क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मिलेगा। जो मेन कैमरा वो आपको 64 मेगापिक्सल का होगा, साथ ही 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 5 मेगापिक्सल का depth sensor lens and 5 megapixel का आपको माइक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट की तरफ से redmi note 10 pro में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। हार्डवेयर की बात करें तो redmi note 10 pro में आपको स्नैपड्रैगन का 750G वाला चिपसेट देखने को मिलेगा विद ऑक्टा कोर 2.2 के प्रोसेसर के साथ। जो जीपीयू वो आपको एडेनो का 619 का देखने को मिलेगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉइड 11 जो आउट ऑफ the box देखने को मिलेगा विथ MIUI 12 के साथ। रैम एंड रोम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपको सिक्स जी बी रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पे आपको sixty four G B and one twenty eight G वाला इंटरनल देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन में आप मेमोरी कार्ड लगा करके अपने इंटरनल को एक्सपैंड भी कर पाओगे। बैटरी की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में आपको 5000 थाउजेंड एमएएच का बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही यहाँ पे आपको 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में तो six G B RAM and sixty four G वाला जो स्टार्टिंग वेरिएंट होगा इसका प्राइस आपको eighteen thousand nine hundred ninety nine पड़ेगा। एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात करें तो Redmi Note 10 Pro जो है ये 18 मार्च तक लॉन्च हो सकता है। पांचवा अपकमिंग स्मार्टफोन Realme की तरफ से realme X7 है दोस्तों, और ये स्मार्टफोन चाइना मार्केट में लॉन्च हो चुका है। अब देखते हैं कि इंडियन मार्केट में कब तक लॉन्च होता है। बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.4 इंच का full H D plus super AMOLED वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा और फोन के टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर में आपको पंच होल नॉच देखने को मिल जाएगा। इस स्मार्टफोन में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा, 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको इन डिस्प्ले में ही देखने को मिल जाएगा। कैमरा की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मिलेगा। जो मेन कैमरा वो आपको 64 मेगापिक्सल का होगा, साथ ही 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का आपको पोर्ट्रेट लेंस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट की तरफ से realme X7 में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। हार्डवेयर की बात करें तो realme X7 में आपको MediaTek का Dimensity 800U वाला चिपसेट देखने को मिलेगा विद ऑक्टा कोर 2.4 GHz के प्रोसेसर के साथ। जो जीपीयू आपको माली G57 का देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉइड 11 जो आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा विथ Realme UI के साथ। रैम एंड रोम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपको सिंगल रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा जो कि है सिक्स जी बी रैम, साथ ही यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एट जी वाला इंटरनल देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं realme X7 के बैटरी के बारे में तो इस स्मार्टफोन में आपको four thousand three hundred M H का बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही यहाँ पे आपको 65 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में तो six G B RAM and one twenty eight G वाला जो स्टार्टिंग वेरिएंट है इसका प्राइस आपको eighteen thousand nine hundred ninety nine पड़ेगा। एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात करें तो realme X7 जो ये 18 फरवरी तक लॉन्च हो सकता है। ये पांचों अपकमिंग स्मार्टफोन है जो कि 5G कनेक्टिविटी के साथ लॉन्च होने वाला है और इन पांचों में से आप किस स्मार्टफोन के लिए वेट कर रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मैं मिलता हूं एक न्यू और एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching this video.